Hey crypto fans, welcome to Bitcoin Battalion YouTube channel, जहां पर हम क्रिप्टो एंड ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में चर्चा करते हैं। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्केल के IMA bridge के बारे में। आपको पता ही होगा कि मार्केट में बहुत सारे ब्रिज ऑलरेडी हैं और मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये नहीं कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपको बताऊं कि ये ब्रिज आप यूज़ करो, ये ब्रिज आप ना यूज़ करो, इसको इग्नोर करो। नहीं, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं आपको बताऊं कि कौन सा कौन सा ब्रिज अभी मार्केट में है, उनको यूज़ करके आपको क्या क्या डिफरेंट फ़ायदे मिल सकते हैं और आप डिसाइड करोगे कि, कि आपको कौन सा ब्रिज ब्रिज जो है यूज़ करना है और कौन सा को इग्नोर करना है। तो मेरा काम वही है। तो इस वीडियो में बेसिकली हम जानेंगे कि जो स्केल के IMA bridge है वो क्या-क्या बेनिफिट्स हमको देता है। तो क्या होगा कि आपको अगर पता रहेगा कि ये ब्रिज को यूज़ करके हम ये सारा बेनिफिट्स का लाभ उठा सकते हैं, तो डेफिनेटली आप उसको यूज़ करो या फिर ना करो, ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन क्योंकि डेफिनेटली ब्रिज को यूज़ करना कोई मतलब ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। ब्रिज को यूज़ करना आजकल बहुत सिंपल है। बहुत सारे सिंपल सिंपल ब्रिज ऐसे भी हैं जिसको सिर्फ आप क्लिक्स में, दो चार क्लिक्स में आप उसको यूज़ कर सकते हो, सिर्फ अपने जो मेटामास्क वॉलेट है उसको लॉगिन करके। तो इसीलिए हमको पहले उनका बेनिफिट्स जानना है, यूज़ करना तो कोई भी सिखा सकता है। तो चलिए चलते हैं, इस वीडियो को हम अभी शुरू करते हैं। तो अगर अभी हम देखेंगे कि हमको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा स्केल के जो IMA bridge बनाने सॉरी बनाए हैं उसको यूज़ करके, तो बेसिकली हमको जो फ़ायदे मिलेंगे वो है सिक्योरिटी, फास्ट ट्रांजैक्शंस होंगे, डिसेंट्रलाइज्ड मैनर में ट्रांजैक्शंस होंगे और काफ़ी कॉस्ट एफिशिएंट होंगे। कॉस्ट एफिशिएंट जो है वो हमारा मतलब सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि हमको चाहिए ही ब्रिज इसीलिए क्योंकि हम जो इथेरियम में हाई ट्रांजैक्शन फ़ी दे रहे हैं उसको हम रिड्यूस करना चाहते हैं। That's why we are using bridges. तो अगर हम अभी देखेंगे कि स्केल के जो ब्रिज है वो बहुत सिक्योर है। क्यों? क्योंकि वो B L S cryptography certificate जो है यूज़ करता है इस ब्रिज के अंदर। तो इससे थ्रू हमको क्या होगा, फॉल्ट टॉलरेंस अप्रोच उसका जो है ये भी वो अप्लाई करता है ब्रिज के अंदर। तो जब हम इथेरियम मेननेट से स्केल के चेन के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे वो बी एल एस क्रिप्टोग्राफी के थ्रू ही आएगा। तो इससे हमको एक सिक्योर एनवायरनमेंट मिलेगा फॉर मेकिंग ट्रांजैक्शंस। एंड जब हम स्केल का ब्रिज जो यूज़ करेंगे तो हमको बहुत ही फास्ट ट्रांजैक्शन मिलेगा, क्योंकि अभी मैंने ऑलरेडी बहुत सारे ब्रिजेस जो है यूज़ कर रखे हैं, तो मेरे को पता है कि कभी-कभी 10 मिनट से 30 मिनट लग सकते हैं आपको ट्रांजैक्शन सक्सेस होने में, क्योंकि इथेरियम इथेरियम से आएगा अपने जो दूसरे ब्लॉकचेन में, तो मेन नेट जो इथेरियम का रहेगा वो तो स्लो है ना, तो डेफिनेटली जो इथेरियम ब्लॉकचेन से जब वो आता है तो वहाँ पे वेरिफिकेशन थोड़ा टाइम लगता है। लेकिन स्केल का जो ब्लॉकचेन है वो ऑलरेडी इथेरियम मेन नेट के अंदर बनाया हुआ है, तो definitely they are using some technology to making faster transaction using that bridge. So अगर आप इथेरियम से स्केल ब्रिज को यूज करके स्केल में आओगे तो आपको दो मिनट लगेंगे फॉर योर ट्रांजैक्शन, तो बहुत फास्ट है। तो अगर आप देखोगे इथेरियम के अंदर या फिर स्केल के अंदर, हमको पता है कि वो दोनों डिसेंट्रलाइज है, लेकिन स्केल क्या करता है, जो प्रूफ ऑफ मॉडल है उसका वो A B B A consensus model के ऊपर काम करता है। अगर आपको नहीं पता ए बी बी ए क्या है, मैं उसको लेके एक आर्टिकल लिखा था कानून में, जिसको आप रीड कर सकते हो, उसका लिंक मैंने इस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर बी एल एस क्रिप्टोग्राफी को यूज़ करता है, जिसको यूज़ करके हम एक सिग्नेचर है ये, जिसको यूज़ करके एक सिक्योर एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है। तो इसमें क्या है कि हम डिसेंट्रलाइज्ड भी पाते हैं A B A B B A consensus के वजह से। मतलब बहुत सारे नोड जो ऑनेस्ट नोड है, जब तक वो वेरीफाई नहीं करते ट्रांजैक्शन नहीं होता या फिर ब्लॉक क्रिएट नहीं होता इसमें, तो ये बहुत डिसेंट्रलाइज्ड मैनर में काम करता है। अगर आपको ए बी बी ए या फिर बी एल एस क्रिप्टोग्राफी के बारे में डिटेल्ड वीडियो चाहिए, आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैसे काम करते हैं और ये कैसे एक अच्छे टेक्नोलॉजी है for creating a good blockchain. तो अभी हम देखेंगे कि स्केल जो ब्लॉकचेन है वो कैसे कॉस्ट एफिशिएंट है। अगर अभी आप स्केल के जो ब्लॉकचेन है उसको यूज़ करोगे, वो इतना कॉस्ट एफिशिएंट है कि आप फ्री में ट्रांजैक्शन कर सकते हो। आप उसके अंदर जो भी ट्रांजैक्शन करोगे आपको मतलब no cost, approximately zero transaction fee आपको लगेगा। लेकिन हम सबको पता है कि Ethereum blockchain is not free to use, उसमें गैस फी लगता है। तो जब आप इस ब्रिज को यूज़ करोगे आपको सिर्फ और सिर्फ मे बी फॉर वन टाइम लगेगा ट्रांजैक्शन फी जब आप इथेरियम से स्केल में आओगे। लेकिन अगर आपने एक बारी स्केल में एंटर कर लिए तो तब आप फ्री में ट्रांजैक्शन कर सकते हो, आपको कोई ट्रांजैक्शन फ़ी वहाँ पे नहीं लगेगा। तो ये है, आप सोच सकते हो कि कितना कॉस्ट एफिशिएंट है स्केल। तो फिर स्केल के जो I am bridge है वो प्रिजर्वेशन ऑफ कस्टडी। देखो अगर आप कोई ब्रिज यूज करते हो तो क्या होगा कि अगर आप इथेरियम से वहाँ पे आपने टोकन ट्रांसफ़र किए, फिर आप वो ट्रांजैक्शन कुछ उसमें दिक्कत आ गया, फिर आपने ट्रांजैक्शन का फेल हो गया और आपने जब जाके देखा कि आपके जो टोकन है वो आपके वॉलेट में नहीं है, वो कोई मतलब गड़बड़ होगी वहाँ पे, तो उसका रिस्क कौन लेगा?
आपको कोई रिटर्न देगा क्या? लेकिन स्केल में आपको मिलेगा। अगर कोई भी दिक्कत होती है वहाँ पे स्केल उसका जिम्मेदारी लेता है, उसका कस्टडी वो रखेगा। फिर scale I M bridge is customizable. अगर आपको कोई चीज़ चाहिए, क्योंकि देखो इथीरियम में सिर्फ E R C twenty transaction नहीं होते, वहाँ ई आर सी ट्वेंटी के साथ साथ E R C seven two one, E R C one one five five token, ये बहुत सारे टोकन स्टैंडर्ड है जो कि इथीरियम में यूज़ होते हैं। तो definitely you can modify, you can customize your bridge to transact E R C twenty and E R C seven two one, E R C one one five one. उसका मतलब ये है कि आप ब्रिज को यूज करके एन एफ टीज़ को भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो ये सारा बेनिफिट्स आपको मिलेगा, आप उसको कस्टमाइज़ कर सकते हो। और फ्यूचर में जब वो और ज़्यादा कस्टमाइजेबल हो जाएगा तो आप डैप्स वगैरह को भी वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हो। फिर अगर आप देखोगे एक विजुअल इमेज तो देखो यहाँ पे इथीरियम ब्लॉकचेन है, जहाँ पे एक ही ब्लॉक एक ही ब्लॉक जनरेट होने में या फिर वेरीफाई होने में थर्टी सेकेंड लगता है, लेकिन स्केल में टोटल ट्रांजैक्शन जो है वैलिडेट होने के लिए फाइव सेकेंड लगता है। तो अगर अपने इथीरियम ब्लॉकचेन से ट्रांसफ़र होके स्केल में आ जाते हो तो आपको सिर्फ सिर्फ फाइव सेकेंड लगेगा एक ट्रांजैक्शन करने में। और टोटल अगर आपने मिला लिया तो एट सेकेंड रहेगा आपका ब्रिज का टाइमिंग। तो देख सकते हो कि बहुत ही फास्ट है स्केल और इथीरियम का bridge in compare to other. And यहाँ पे आप E R C twenty, E R C seven twenty one, E R C seven twenty one से लेके E R C one one five five सारे टोकन्स आप इथीरियम से स्केल में ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो डेफिनेटली ये भी बहुत सारे कुछ फ़ायदा, जो एक्स्ट्रा फ़ायदा हम बोल सकते हैं वो हमको देता है। तो definitely you can look for it. और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जितना भी डिटेल्स है सबको यहाँ पे दे दूंगा, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। और अगर आपको कोई दिक्कत है, डाउट है या फिर कुछ नए टॉपिक्स में वीडियो चाहिए, आप मेरे को कमेंट भी कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं इस वीडियो को यहाँ पे रैप अप करते हैं। Thanks for watching और मिलते हैं दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।